सब्सक्राइब कीजिए दपर्फेक्ट क्लासिस चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए परफेक्ट क्लासिस में आप सभी का सौगत है शिक्षा निदेशाले रास्टी है राजधानी चेते दिली की वक्षीट नमबर 23 डिसकस करें बच्चों 15 दिसंबर 2020 की वक्षीट है क्लास एर्थ की विश्य है गडित इत्यारती अपने नाम लिख लेंगे कक्षा अध्यापक क एक दिन कक्षा आठवी के सभी चातरों को इस गडितिय पार्क में लेकर गए इस पार्क में भ्रमण के दौरान एक बच्चा राम का ध्यान एक बोर्ट पर गया जिस पर संख्या का प्रामिड बना हुआ था संख्या प्रामिडों में पैटरन को खोजें देखिए बच्च यहाँ पर क्या होता जा रहा है वन तो सेम रह रहा है जैसे वन उपर था ऐसी वन आगया सेम यहाँ पर आप देखेंगे एट भी सेम है ठीक है यहाँ पर जो एक नाइन था यहाँ पर दो हो गए यहाँ पर तीन हो गए यहाँ पर चार हो गए ऐसी यहाँ पर एक जीरो थी वो 2 हो गई, यह 3 हो गई, यह 4 हो गई, ऐसे ही यह pattern बढ़ता गया आगे, ठीक है, अब आगे देखते हैं, राम और श्याम का संख्या प्रामिट के निरिक्षन करने का तरीका अलग-अलग है, क्या आप किसी और ने तरीके से इस प्रामिट का निरिक्षन करेंगे, अपने द संख्या प्रामिट में एक pattern को खोजा, सबसे पहले उसने 81 के बारे में सोचा, ठीक है बच्चों, जो की संख्या प्रामिट में सबसे उपर है, तता उसके बाद 9801 के बारे में सोचा, जो की संख्या प्रामिट की दूसरी पंक्ती में है, उसके बाद फिर गहराई से उसका निरिक्षन करा और देखा कि दूसरी पंक्ती में 81 के बाई और 9 लिखा है तता 8 और 1 के बीच में 0 लिखी है उसके बाद उसने दूसरी और तीसरी पंक्ती का निरिक्षन करा और देखा कि इस पंक्ती में 9801 के बाई और 9 लिखा है आठ तता एक के बीच में 0 लिखी है इसी प्रकार ये करम चला जा रहा है और शामदारन इरिक्षा इसी समय एक दूसरा चात्र शाम ने भी इसी प्रामिट करें इरिक्षा इस प्रकार किया ठीक है 9 कवर्ग 81 नियाडवे कवर्ग 9801 फिर नौसर इनियाडवे कवर्ग करेंगे तो यह आएगा फिर इसका करेंगे तो यह इसका करेंगे तो यह तो यहाँ पर एक 9 की संख्या बढ़ती जा रही है हर बार ठीक है तो ऐसे ही यहाँ भी एक पैटरन बनता चला जा रहा है आपने क्या निरिक्षण किया किर्पया लिखी है तो बच्चों हम क्या निरिक्षण करेंगे हम भी वो लिख देंगे आगे ठीक है तो हमने क्या निरिक्षण किया है हमने भी यह निरिक्षण किया है कि जैसे जैसे संख्याओं का वर्ग यही जो शामवाला निरिक्षण है आप यही सेम लिख देना क्योंकि जैसे-जैसे संख्याओं का वर्ग बनता जारहे है तो उसी के एगोर्डिंग यह प्रामिट भी बनते जारहे है ठीक है तो हमें शामवाला निरिक्षण समझ जारहा है अब आगे देखते हैं इन वर्ग जंख्या में पैटरन को देखें तथा बॉक्स में अपना निरिक्षण लिखें आपके द्वारा निरिक्षण तो देखिए बचो एक कवर्ग एक ठीक है 11 कवर्ग 21 अब यहां एक और बढ़ गया यहां तो एक था हमने एक और बढ़ा दिया तो एक 11 हो गया 11 कवर्ग होता है 121 अब इसके बाद अपने आप पैटरन बनता चला जाएगा कैसे यहां एक था यहां 11 था यहां 11 कर दीजिए फिर यहां 4 बार एक कर दीजिए फिर यहां 5 बार एक कर दीजिए ठीक है ऐसी यहां भी पैटरन बनता जाएगा ठीक है 121 यहां था मतलब 1 और 1 के बीच में 2 था तो यहां पर क्या होगा 1,2,3,2,1 क्यों आया यह देखिए यहां 1 था तो यहां 1 रहेगा दोनों तरफ यहां 2 था ठीक है तो 1 के इधर 2 था तो 1 के इधर भी 2 हो गया वापस से यहां 3 आ गया अब ऐसे ही एक पैटरन बनता चला जाएगा अब दोनों तरफ ऐसी रखिए यहां 5 संख्या हो गई तो आप नीचे वाले में कितनी आएगी नीचे वाले में साथ आ जाएगी दो संख्या और बढ़ जाएगी कि हां वर्ग आ रहे ठीक है अभी यहां आ जाएगा 1,2,3,4,3,2,1 अभी यह ऐसे ही नीचे 1,2,3,4,5,4,3,2,1 यहां ऐसे वाले ही पैटरन लिख लेना यहां पर सेम ठीक है अब पैटरन को पूरा करना कैसे पूरा करना यह देखे हमने कैसे पूरा किया तो देखे बचे यह हमने कैसे पूरा किया 11 कवर 1,2 होता है ठीक है अब यहां पर आपको कैसे करना है वो आप देख लीजिए हमें एक पैटरन दिखाये दे रहा, उपर वाले से ही जैसे नीचे चल रहा ना, यहाँ पर यह लिखा हुआ है, यहाँ पर यह संख्या लिख हुई है, अब हमें यह तीन प्रेटरन इसमें प्रेटरन चेक करने की जरुवत नहीं है, यहाँ पर हम जो देख रहें उसी के according हम आगे भी कर देगे बच्छों कैसे कर देगे देखो दाइ और बाइ तरफ एक है और बीच में हैं दो ठीक है फिर यहां एक है और दो है लेकिन दोनों के इधर-उदर 0 भी आ गई पिर यहाँ पर 1 है, 2 है, दोनों के 2 तरफ 2 0 आ गई, यहाँ पर 1-1-0 सा थी. अब हम next pattern में क्या करेंगे, एक-एक लिख देंक, लिखा हुआ है, 2 दिया हुआ है, तो इहां 2 के दाई और 2 तरफ 2 0 थी, तो यहां 2 के दाई और 2 तरफ 3 0 आ गई, ऐसी यहाँ पर कर देंगे यहाँ तीन थी तो नीचे चार चार जीरो आजाएंगी ठीक है एक एक यहाँ रहागा सेम और दो यहाँ है ठीक है ऐसे यह pattern बन गया हब आगे देखिए निरिक्षण करें और गढ़ना करें निरिक्षण करें और पैटरन का निरिक्षण करें फिर अगले तीन चरण लिखें मतलब यह लिखे हुए आगे के इसके तीन चरण और लिखने लेकिन पहला हम यह वाला पैटरन पूरा कर देते हैं बच्चो देखिए यहाँ पर भी हम देखेंगे तो के इदर उदर 0 है अब फिर यहाँ पर थोड़ा चेंज हुआ है यहाँ पर क्या चेंज हुआ है बच्चो यहाँ पर यह चेंज हुआ है 1, 0, 2, 0 फिर उसके बाद आगया 3, 0 है ना और इधर से भी लाते रही आप जितना स्पेस है जैसे 1, 0, 2, 0 ठीक है ऐसे है तो हमने यहाँ पर पहले तो यह वाला कंपलीट कर लो यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या था 1, 0, 1, 0, 1 1, 0, 1, 0, 1 तो यहाँ पर भी चैजएगा 1, 0, 1, 0 1, 0, 1, 0 1, 0, 1 का स्कोर ठीक है उपर से देखका हमारे यह pattern हो गया अब देखिए यहाँ पर है यहाँ पर देखिए दोनों तरफ 1 फिर उसके बाद दोनों तरफ 0 फिर 2 फिर 0 फिर 3 हमें भी ऐसी लेकर चलना है दोनों तरफ 1 फिर दोनों तरफ 0 फिर दोनों तरफ 2 फिर दोनों तरफ 0 फिर दोनों त देंगे तो यह pattern बन गया हमारा same उपर वाले की तरह और ऐसे ही यह बना हुआ है नीचे वाला ठीक है बच्चो तो यह हमने fill कर दिया बस आपको pattern complete करना है जैसे बना होता है वह ऐसे ही नीचे अब यह कर लेते हैं हम answer अपना तो देखिए यहाँ पर देखिए 7 का work 14 फिर यह हुआ है सरसट का work इतना आ गया सरसट को हम सरसट से multiply करके देख लेंगे ठीक है यहाँ तक तो आप करके देखिए second तक फिर आपको pattern थोड़ा समझ में आता है तो फिर आप ऐसी करते चले जाए जैसे यहाँ पर एक ही six था यहाँ हो जाएंगे बच्चो दो six है ना यहाँ तक देखो हमें दिया हुआ भी है तो हमें इतना दिमाग लडाने की जरुवती है यहाँ एक six है यहाँ दो six हो जाएंगे यहाँ तीन six हो जाएंगे साथ square ऐसी रहगा आपका इसा आप ऐसी लिखती रहे है ठीक है मतलब यह इस पूरे का work है लेकिन मैं pattern समझाने के लिए बता रही हूँ अब देखें यहाँ क्या change हुआ है यहाँ दो बार repeat किया गया चार को फिर आठ और नो और यहाँ क्या change हुआ है यहाँ चार तीन बार हो गया आठ दो बार हो गया नो एक ही बार है उपर वाले की तरह तो हमें नीचे क्या करना है नो सेम रहने देंगे यहा यहाँ पर 6, 3 बार है तो हम यहाँ पर 6, 4 बार कर देंगे, बाकि सेम रहने दीजिए, यहाँ पर 4, 4 बार है तो हम यहाँ पर 5 बार कर देंगे, यहाँ पर 8, 3 बार है तो हम यहाँ पर 8, 4 बार कर देंगे, 9 ऐसी रहने देंगे, फिर आगे भी यही करेंगे, यहाँ पर 6, 4 ब बार आजाएगा, ऐसी इसे लिख देंगे बच्चों, यहाँ पर 6, 5 बार है, तो यहाँ पर 6, 6 बार आजाएगा, 7 इसकोय लिख देंगे, यहाँ पर 6, यहाँ पर 4, 6 बार है, तो यहाँ पर 4, 7 बार लिख देंगे, ठीक है, यहाँ पर 8, 5 बार है, तो यहाँ पर 8, 6 बार ल अब आगे देखिए, आगे देखिए, इसमें यहां तक तो हम में दिया हुआ होता है कुछ, तो देखिए, चार का यहां, चार का यहां, चार का यहां, चार का यहां, देखने को मिला आपको, चार तो सेम आ रहा है, लेकिन यहां एक तीन था, यहां दो तीन हो गए, ठीक है, यहां 1 टाइम से 3, यहां 2 टाइम से हो गया, अब ऐसी यहां क्या चैंजिस आए, 6 तो सेम रहा, ठीक है, यहां 1 भी सेम रहा, यहां क्या गया, यहां पर 1 टू टाइम से आ गया, और 5 आ गया, और यहां पर क्या गया, यहां एक दो बार था, यहां पर एक तीन बार आ गया, 5 एक बार था, पांच दो बार आ गया, चैसी रहा, अब बस सेम पैटरन हमें ऐसी फोलो करते जाना है, यहाँ पर देखिए, फोर में कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन तीन दो बार था, तीन तीन बार हो जाएगा, यहाँ पर एक तीन बार था, एक चार बार हो जाएगा, यहाँ पर पांच दो बार था, पांच तीन बार हो जाएगा, चैसी रहेगा, अब आगे भी यही pattern follow होना है देखिए यहाँ पर 3, 3 बार है यहाँ पर 4 बार हो जाएगा 4 square ही रहेगा यहाँ पर 1, 4 बार है यहाँ पर 5 बार हो जाएगा यहाँ पर 5, 3 बार है यहाँ पर 4 बार हो जाएगा 6 same ही रहेगा ऐसी यहां पर भी 4 और 6 सेम रहेंगे चेंजिस का होना है यहां पर एक 5 बार है तो यहां 6 बार हो जाएगा यहां 7 बार हो जाएगा यहां पर 5-4 बार है तो यहां 5 बार हो जाएगा यहां 6 बार ऐसी यहां 3-4 बार है तो यहां 5 बार हो जाएगा यह 6 बार तो यह pattern बनते चला गया ठीक है बच्चों आपकी worksheet solve हो गई है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आईए तो please में वीडियो को like कीजिए share कीजिए हमाई जर्नल को subscribe कीजिए thanks for watching